शमिता शेठी हुई बेहोश करन कुंद्रा ने संभाला शमिता को अपनी बाहों में उठा कर करन ले गए शमिता को मेडिकल रूम में जी हाँ बिग बॉस के घर में चल रहा है घमासान जिसका रिजल्ट ये हुआ कि शमिता हो गई बेहोश आपको बता दें कि देवोलीना और शमिता के बीच हुई है फाइट और इन सब में शमिता और देवोलीना का जगड़ा इस कदर बढ़ गया कि दोनों हाथा पाई पर उतर आए लेकिन बाकी घरवालों ने उन्हें रोक लिया अब शमिता ने कुछ ऐसा कह दिया तो देवोलीना भी पीछे रहने वाली कहा है देवोलीना ने कहा तेड़ी सेटी गिरी यहां निकाल दूगी और इसी सब कहा सुनी के बीच शमिता बेहोश हो गई करन ने वक्त पर आके उन्हें संभाल लिया और उन्हें मेडिकल रूम लेकर गए इस सब जगड़े और शमिता के बेहोश होने की वज़े से उनके फैंस काफी नाराज हो गए है नेहा भसीन ने भी शमिता को अपना सपोर्ट दिखाया है और शमिता के फैंस ने भी सोशल मीडिया पर दिखाई है अपनी नाराजगी और शमिता को किया है फुल सपोर्ट अब बिग बॉस के घर में तो ऐसे जगड़े होना आम बात है मगर बेहोश होना आम बात नहीं है अब देखते हैं कि बिग बॉस किस पर कौन सा अक्शन लेते हैं या फिर इसे एक गेम का पार्ट मान कर छोड़ देते हैं झाल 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 झाल